तो इसको यूज करता हूं मैं और 2x-3 कैसे आ रहा है हम लोग बोल रहे हैं multiply by 4 on both sides मतलब 4 का multiply करते हैं 4 4 कर दिया यह आ जाएगा 1 by 2 में 4 का multiply करतेंगे तो 2 आ जाएगा ओके तो आप लिखेंगे यहां पर छोटे numbers आ गए और यह हो गए 2x greater than equal to 5 यानि x greater than equal to 5 by 2 जिसे हम बोल सकते हैं x greater than equal to 2 and a half अब देखेंगे यहां पर equality लगी हुई है 2 and a half भी include हो सकता है बटन तू यहां पर देखिए 2 and a half कहीं है नहीं तो एक condition यह है और दूसरी condition यह है इन दोनों का use करते हुए हम लोग बोल सकते है x belongs to 3, 4, 5, 6, 7, 8 देखें 2 and a half से बड़ा होना चाहिए 2 and a half भी included है पर 2 and a half यहां है नहीं तो हम लोग शुरू कहां से करेंगे 3 से और 8 तक जाएंगे तो बस यही हमारा answer है number line इदर